नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र आपका हार्दिक स्वागत करता हूं Indian Rojgar यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस प्रकार आप दिल्ली पुलिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो पोस्ट है वो head constable, assistant wireless operator और टेलीप्रिंटर ऑपरेटर की हैं। दोस्तों Online Form आपके अट्ठाईस बारह दो हज़ार उन्नीस यानी आज से शुरू हो रहे हैं और लास्ट डेट आपकी सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बीस रखी गई है। दोस्तों सारी डिटेल यहाँ पर दी हुई है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। मेन क्वालिफिकेशन अगर आपने टेन प्लस टू जो है किसी भी साइंस और मैथमेटिक्स स्ट्रीम से की हुई है या फिर आपने I T I कर रखी है mechanic cum operator electronic communication system में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अधिक जानकारी के लिए मैंने सेपरेट वीडियो जो है बना रखी है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों आपको इस Website पर आना होगा। ये जो डायरेक्ट लिंक है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस लिंक से आप जो है इस पेज पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको रजिस्टर्ड न्यू यूजर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक और नया पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको अपने आप को रजिस्टर करना होगा दिल्ली पुलिस के लिए। यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपल जो है अपना पूरा नाम जो है फिल करना होगा, आपको जो है अपना जेंडर चूज करना होगा, यहाँ पर आपको नेशनैलिटी बतानी है, यहाँ पर आपको मदर टंग यानी आपकी जो लैंग्वेज है, मातृभाषा है, वो यहाँ पर बतानी है। आपको अपना फादर नेम यहाँ पर आपको बताना है, क्या आपकी जो मदर है वो सिंगल पेरेंट है, तो यहाँ पर आप जो है बता सकते हैं यस और नो में। यहाँ पर आपको अपना मदर नेम चूज करना है, यहाँ पर आपको अपना रिलीजन चूज करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मैरिटियल स्टेटस बताना है कि आप मैरिड हैं, अनमैरिड हैं। सिंपल यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी चूज करनी है, आप जनरल कैटेगरी से हो, ओ बी सी से हो, एस सी, एस टी या फिर एक्स सर्विसमैन, या कोई भी जो आपकी कैटेगरी हो वो यहाँ पर आपको चूज करनी है। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ बतानी है दोस्तों, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ हो वो यहाँ पर आप जो है चूज कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद आपको बताना है कि क्या आप दिल्ली पुलिस के विभागीय उम्मीदवार हैं, यस और नो के माध्यम से आप बता सकते हैं। उसके बाद अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है तो यस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो नेक्स्ट में आपको यस करना है, अगर नहीं है तो नो कर देना है। दोस्तों क्या आप पहले से कार्यरत हैं तो यस कर दीजिए, अगर नहीं है तो नो कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों अगर आपने बारहवीं मैथ और फिजिक्स से कर रखी है, साइंस से कर रखी है तो आपको यस करना है, अगर नहीं कर रखी है, केवल आपने I T I कर रखी है तो नो आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल I D देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आप I T I holder हैं, क्या आपने I T I कर रखी है कम्युनिकेशन सिस्टम में, तो यहाँ पर आप यस नो के माध्यम से जवाब दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। यहाँ पर दोस्तों जो कैप्चा आप देख रहे हैं ये आपको सेम टू सेम यहाँ पर एंटर करना है और ये एंटर करने के बाद दोस्तों आपको जो है सिंपल नीचे आना है और इस ग्रीन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक और नया पेज जो है ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा कि दोस्तों आपकी आपको एक आपको जो है एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगी और एक आपको जो है यहाँ पर पासवर्ड मिल जाएगा। उन दोनों को आपको नोट कर लेना है। जैसे ही आप उन्हें नोट करेंगे उसके बाद दोस्तों को जो ईमेल आईडी, आपको जो एक एप्लीकेशन नंबर मिला है, जो पासवर्ड मिला है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। और यहाँ पर ये जो कैप्चा आप देख रहे हैं ये जो भी आपका जो कैप्चा है वो जो शो करे वो आपको यहाँ पर जो है एंटर कर देना है। उसके बाद आपको सिंपल लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जिसमें दोस्तों आपकी जो डिटेल है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त फिल की थी वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिल जो है हो जाएंगी। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आपके जो पेरेंट्स हैं, आप जो है आपके पेरेंट्स दिल्ली में मल्टीटास्किंग स्टाफ में कार्यरत हैं या फिर नहीं है, तो आपको येस नो के माध्यम से जवाब देना है। उसके बाद आप अपना आधार कार्ड यहाँ पर फिल कर सकते हैं। आपको अपना आइडेंटिफिकेशन मार्क फिल करना है, यानी आपकी बॉडी पर कोई चिन्ह हो जो कि साफ दिखाई दे वो आपको बताना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आप पहाड़ी क्षेत्र से संबंधित हैं या फिर नहीं है। उसके बाद यहाँ पर नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपल नो करना है। इसमें पूछा हुआ दोस्तों क्या आपको किसी कानून के उल्लंघन करने वाले अपराधी के रूप में गिरफ्तार किया गया है या फिर नहीं किया गया, तो आपको यस नो यहाँ पर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस देना है, कंप्लीट एड्रेस आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना स्टेट, यू टी, राज्य चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट चूज करना है। यहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड एंटर करना है। उसके बाद अगर आपका कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे जैसे ही आप आएंगे तो आपको अपनी डिटेल्स देनी है, आपकी टेंथ क्लास की, ट्वेल्थ क्लास की। और यहाँ पर दोस्तों एक और ऑप्शन आएगा, अगर आपने I T I choose कर रखा है तो I T I की डिटेल आपको यहाँ पर देनी होगी। यहाँ पर आपको सिंपल बताना है कि कौन से बोर्ड से आपने जो है दसवीं कर रखी है, कौन कौन से सब्जेक्ट थे आपके, जैसे कि साइंस हो गया, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, ये सभी आपको यहाँ पर फिल करने हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपना रोल नंबर फिल करना है। यहाँ पर आपको ईयर ऑफ पासिंग, यानी जब आपने जो है पास की थी टेंथ, वो रोल वो ईयर आपको यहाँ पर चूज करना है। और यहाँ पर अगर आपके पास डिजी लॉकर का लिंक है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इसी प्रकार आपको ट्वेल्थ की डिटेल भी यहाँ पर देनी है। सब्जेक्ट में आप जो है साइंस चूज कर सकते हैं या फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, जो भी आपके सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। उसके बाद रोल नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है ट्वेल्थ का। यहाँ पर आपको पासिंग ईयर एंटर करना है कि कब आपने ट्वेल्थ की थी। उसके बाद यहाँ पर आपको लिंक है आपके पास डिजी लॉकर का तो यस। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको I accept term and condition and rule and regulation पर टिक करना है और यहाँ पर सिंपल सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक और नया पेज, ये आपके सामने जो है पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा। यहाँ पर आप सारी डिटेल देख सकते हैं कि किस प्रकार आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, क्या आपका फोटो का साइज होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार बता देता हूँ, आपका जो फोटो का साइज है वो सौ से दो सौ के बी के बीच होना चाहिए। उसके बाद आपका जो सिग्नेचर है दोस्तों उसका भी साइज आपका जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो है इतना होना चाहिए। उसके बाद आपका जो यहाँ पर डिटेल दी हुई है दोस्तों, आपकी टेंथ मार्कशीट हो गई, उसके बाद आपका जो है ट्वेल्थ मार्कशीट हो गई, ये आपको पी डी एफ के रूप में जो है यहाँ पर अपलोड करनी है। तो ये सारी आपको जो है यहाँ पर अपलोड करनी है। अपलोड करने के लिए सिंपल आपको चूज फाइल करना है, अपने कंप्यूटर या फिर डेस्कटॉप में जो आपको फाइल अपलोड करनी है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। इसी प्रकार आपको अपना थंब इंप्रेशन अपलोड करना है, लेफ्ट थंब इंप्रेशन। उसके बाद आपको सिंपल अपना टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है और यहाँ पर सारे के सारे अपलोड करने के बाद आपको सिंपल जो है यहाँ पर टिक पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं भी एक बार अपनी सारी डिटेल जो है यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ जो भी इन्होंने मांगी हुई है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने अपनी सारी जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो भी इन्होंने कहा था वो सारे के सारे अपलोड कर लिए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने जो है दिए गए फॉर्मेट में अपलोड कर दिए हैं। उसके बाद आपको सिंपल यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक और नया पेज जो है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो हमारे पास एक नया पेज जो है ओपन हो गया है। तो यहाँ पर दोस्तों पेज ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। आपको एक बार जो है थ्रोली आपको सारा का सारा जो आपने डिटेल दी हुई है वो चेक करना है, कहीं बाय मिस्टेक कोई गलती न हो जाए, क्योंकि बाद में आप जो है इसे ठीक नहीं कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर देखिए सारी डिटेल आपकी आ गई है। सिंपल आपको यहाँ पर सेव कंटिन्यू पर पेमेंट करना है। यहाँ पर आप एक बार चेक कर लीजिएगा, आपका नाम, date of birth, father name, mother name, आपकी जो टेंथ का रोल नंबर है, ट्वेल्थ का रोल नंबर है, ये सारी डिटेल आप एक बार चेक कर लीजिएगा। जैसे ही आप माने कि आपकी सारी डिटेल बिल्कुल सही है तो आप यहाँ पर कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक कर सकते हैं और सिंपल आपको पेमेंट करना है। और जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। दोस्तों अगर आप S C S T women candidate हैं तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी जो है फीस पे नहीं करनी है। डायरेक्टली आपका फॉर्म यहाँ पर आपको सिंपल ऑप्शन आएगा सबमिट का। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका फॉर्म सक्सेसफुली फीस जो है सबमिट हो जाएगा। बाकी जो कैंडिडेट जनरल है, मेल है और ओ बी सी मेल है, उनको फीस पे करनी होगी हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको हंड्रेड रुपीज़ फीस पे करनी है। जैसे ही आप फीस पे कर देते हैं आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको लगे कि कहीं पर कोई गलती हो गई है तो यहाँ पर आप एडिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और अपने फॉर्म को एडिट भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर सिंपल आपको कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिंपल क्लिक करना है, आपको हंड्रेड रुपीज़ की फीस पे करनी है और क्लिक here to पे पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक here to पे पर क्लिक करेंगे आपके सामने जो है एक जो है पेमेंट का ऑप्शन गेटवे आ जाएगा। यहाँ पर आप अपनी जो पेमेंट है credit card, debit card, net banking, Bhim U P I, S B I branch payment भी कर सकते हैं। तो जैसे ही आप पेमेंट कर देते हैं तो आपका फॉर्म जो है यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप जो है अपना फॉर्म यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट आए फॉर्म अप्लाई करने में या फिर कहीं पर भी आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप जो है बेझिझक वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोज मिलती रहें। और दोस्तों कमेंट करके आप मुझे जरूर से बताइएगा कि क्या हम Delhi police wireless radio operator और टेलीप्रिंटर ऑपरेटर के लिए नया कोर्स स्टार्ट करें या फिर नहीं, तो जरूर से आप मुझे कमेंट करके भी बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ Indian Rojgar पर। Jay Hind, Jay Bharat. दोस्तों सारे के सारे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, ऑनलाइन अप्लाई करने से लेके फुल आपका जो नोटिफिकेशन है उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, एक बार जरूर से आप चेक कर लीजिएगा।